अभय दुबे आपसे शुरू करेंगे। अभय दुबे, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ तो आपके लिए आसान है, लेकिन जैसा मैंने बताया आप भी मुस्कुरा रहे हैं। आज अभय दुबे मुस्कुरा रहे हैं, उनको पता है कि दो राज्यों में तो उनके लिए आसान है, लेकिन राजस्थान से शुरू करूंगा अभय दुबे, इसीलिए मैं Rajasthan में आपके खेमे में भी एक नहीं पांच पांच नाम चल रहे हैं। कौन बनेगा सीएम Rajasthan में अगर congress पार्टी जीती तो? अभय दुबे।
मानक जी, आपने पूछा कि मुख्यमंत्री का चेहरा कौन होगा, तो राजस्थान छत्तीसगढ़ में हमारे मुख्यमंत्री पहले से हैं। हमारे ashok gehlot साहब राजस्थान में यशस्वी मुख्यमंत्री हैं। तो दोनों ही प्रांतों में हमारे व्यक्ति और वचन साथ मिलकर दृढ़ता से चुनाव लड़ रहे हैं। और rahul gandhi जी की मान्यता साफ है कि मुख्यमंत्री हमारे कोई भी हो, लेकिन विचार हमारा नेतृत्व करता है। तो मध्य प्रदेश में भी kamal nath जी का व्यक्तित्व, उनको तो 15 महीने का अवसर मिला और जो जनता को देखने को मिला 15 महीनों की मध्य प्रदेश की congress की सरकार में, उससे जनता अभिभूत है। तो 140 से 50 सीटें मध्य प्रदेश में भी हम लेकर आ रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी की लड़ाई उनकी अंतरकलह से है। आप देखिए कि वसुंधरा जी के खिलाफ राजस्थान में पूरी भारतीय जनता पार्टी एकजुट है और वो आपस में भी कई खेमों में लड़ रहे हैं। दोनों ही प्रांतों में क्यों 7 सांसदों और मंत्रियों को चुनाव में उतारना पड़ा मध्य प्रदेश और राजस्थान में? वहां दोनों प्रांतों में जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के मुखपत्र ऑर्गेनाइजर ने कर्नाटका के परिणाम के बाद लिखा था, उससे सबक बिल्कुल नहीं सीखा भारतीय जनता पार्टी ने। उन्होंने 3 प्रमुख हिदायतें दी थी। उन्होंने कहा था, एक तो मोदी जी के नाम पर चुनाव मत लड़िएगा, दूसरा उन्होंने कहा था कि स्थानीय नेताओं को महत्व देकर चुनाव लड़िएगा, और तीसरा कहा था कि ये हिंदुत्व के विषय पर चुनाव मत लड़िएगा। इन तीनों बातों को दरकिनार किया। केंद्रीय नेतृत्व ने भारतीय जनता पार्टी के नेता थोपना चालू किया और अंतरकलह प्रारंभ हो गई। अब कैलाश मेघवाल जी कह रहे हैं कि सबसे भ्रष्ट राजस्थान में कोई आदमी है तो वो अर्जुन मेघवाल जी हैं। बोले वो अधिकारी थे तब भी भीषणतम भ्रष्टाचार में डूबे हुए थे। सतीश पूनिया जी हो, राजेंद्र राठौर जी हो, जहां जहां इनको चुनाव मैदान में नेता प्रतिपक्ष की राजस्थान में सीट क्यों बदलनी पड़ी? क्योंकि आश्वस्ति नहीं है वहां से इनके चुनाव जीतने की।
अभय दुबे एक सेकंड, अभय दुबे एक सेकंड। देखिए, मुझे पता था आप यही करेंगे। आपने देखिए एक लाइन का अपना जवाब दिया, उसके बाद आप bjp खेमे में चले गए। आज मैं आपसे आपके खेमे की बात करना चाहता हूं। अभय दुबे, आपने बड़ी चतुराई से देखिए मेरे सवाल को आपने घुमा दिया। मैंने ये नहीं पूछा कि आपके सीएम कौन है, सबको पता है राजस्थान में आपके सीएम ashok gehlot हैं, सबको पता है छत्तीसगढ़ में आपके सीएम कौन है। मैंने ये कहा मुख्यमंत्री कौन बनेगा, चुनाव अगर राजस्थान में आप जीते तो सीएम कौन बनेगा, इस पर congress पार्टी ने स्टैंड अपना क्लियर किया ही नहीं है, वरना आप कर दीजिए, आप तो प्रवक्ता हैं।
हमने तो साफ कहा कि चेहरा मुख्यमंत्री जी का मुख्यमंत्री ही है और जो नेतृत्व करेंगे rahul gandhi जी की साफ मान्यता है कि नेतृत्व वो महिलाएं राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, मिजोरम में, तेलंगाना में करेगी जो मोदी सरकार ने जिनको महंगाई की आग में झोंक दिया।
नहीं नहीं नहीं, आप फिर घुमा गए, <laughs> आप फिर घुमा गए, फिर घुमा गए।
500 रुपए का गैस का सिलेंडर, 1500 रुपए और 2000 रुपए जो बहनों के खाते में डाल रहे हैं वो।
नहीं नहीं नहीं, आप फिर घुमा गए। क्या आप ये कह सकते हैं अभय दुबे, क्या आप ये कह सकते हैं कि चुनाव राजस्थान में congress जीती तो ashok gehlot दोबारा सीएम बनेंगे?
देखिए भारत का संविधान क्या कहता है मानक जी, मैं कह तो रहा हूं अभी तो मुख्यमंत्री ashok gehlot जी जिनके चेहरे पर हम चुनाव लड़ रहे हैं, मानक जी आप सुनिए, उन्हीं के चेहरे पर लड़ रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ,
छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल जी के चेहरे पर लड़ रहे हैं।
ठीक है,
लेकिन भारत के संविधान से ऊपर जाकर अभय दुबे कोई बात नहीं कह सकता, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, छत्तीसगढ़ हो, राजस्थान हो, मिजोरम हो, तेलंगाना। भारत का संविधान ये कहता है कि अगर मोदी सरकार की तरह मनमानी नहीं करोगे तो जो चुने हुए प्रतिनिधि हैं वो अपने नेता का चुनाव करेंगे, और यही होता आया है प्रजातंत्री स्वस्थ व्यवस्था में। इसलिए चेहरे तो हम घोषित करते हैं, लेकिन अंततः निर्णय जनता लेती है, जनता जो प्रतिसाद देती है, हम संविधान का आदर करते हैं।
हाँ
इसलिए यह कहकर संविधान का अनादर नहीं कर सकते। आज चेहरे साफ है, मध्य प्रदेश में kamal nath जी चेहरा है, राजस्थान में ashok gehlot जी चेहरा है, छत्तीसगढ़ में हमने कह दिया कि भूपेश बघेल जी चेहरा, और तीनों लोगों ने।
हाँ, ओके, एक सेकंड, ऑल राइट, एक सेकंड, अब बस यही रुकिएगा अभय दुबे। ओके, आपने कहा मध्य प्रदेश में kamal nath हैं, राजस्थान में ashok gehlot हैं और छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल हैं। ठीक है, मैं नहीं कह रहा हूं संविधान का अपमान करिए, बिल्कुल बाकायदा जो विधायक चुन के आएंगे वो तय करेंगे। और जाहिर है sachin pilot जी भी कह रहे हैं सिर्फ वो नहीं, आला कमान भी इसमें तय करेगा, उनका भी से होगा, उनकी भी राय होगी। तो मतलब मैं दोबारा से पूछ रहा हूं अभय दुबे, आपने जहां खत्म किया वहीं से अपना सवाल शुरू कर रहा हूं। मतलब आप ये कह रहे हैं आपने तीनों राज्यों में सीएम के चेहरे दे दिए, अगर तीनों राज्यों में congress जीती तो यही लोग दोबारा सीएम बनेंगे।
manak gupta जी, क्या हक और अधिकार बाकी के विधायकों का छीन जाता है? वो भी तो अपनी दावेदारी प्रस्तुत करके वोटिंग में भाग ले सकते हैं। rahul gandhi जी ने जब से खड़गे जी ने नेतृत्व संभाला है, rahul gandhi जी जब नेतृत्व संभाल रहे थे बाकायदा वोटिंग कराते थे। और मध्य प्रदेश में भी मैं मौजूद हूं, jyotiraditya scindia जी ने प्रस्ताव kamal nath जी का रखा था और विधायकों ने वोटिंग की। मैं एक बात बताता हूं आखिरी आपको, मध्य प्रदेश हो या राजस्थान हो, क्या हुआ है पता है? मध्य प्रदेश में हुआ यह है कि हम तो डूबेंगे सनम, तुम्हें भी ले डूबेंगे। शिवराज जी और महाराज ने यह फॉर्मूला दिया केंद्रीय नेतृत्व को कि साहब सांसदों और केंद्रीय मंत्रियों को चुनाव लड़ाइए, अच्छा अवसर है। जबकि वो जानते थे कि नरेंद्र तोमर हार रहे हैं, कैलाश विजयवर्गीय क्यों अनुत्सुक थे? दोनों लोगों ने साफ कहा, ना तो मीडिया से बात की, एक ने बात की तो कहा कि नहीं साहब मैं तो चुनाव ही नहीं लड़ना चाहता था। क्यों नहीं लड़ना चाहते थे? वो जानते हैं मध्य प्रदेश की परिस्थिति, इतना अधिक एंटी इनकम्बेंसी है, इतना भीषणतम भ्रष्टाचार है, और congress kamal nath जी के जो वचन है वो काम कर रहे हैं कि 1500 रुपए महीना बहनों को, किसानों को 5 हार्स पावर की मोटर, 500 रुपए का गैस का सिलेंडर, 4000 रुपए हम तेंदू पत्ता के लोगों को 2600 रुपए गेहूं और 2500 रुपए धान, हमारे जो कमिटमेंट है वो चुनाव लड़ रहे हैं।
ओके ओके, ठीक है, okay okay, all right Abhay Dubey, okay, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है, ठीक है, ओके। अभय दुबे ने देखिए काफी हद तक स्थिति स्पष्ट की, लेकिन अंत में एक छोटा सा राइडर लगा दिया कि जो सारे विधायक हैं उनकी राय मानकर ही तो कोई मुख्यमंत्री चुना जाए।